History of Jerusalem. Study IQ में आपका स्वागत है। मेरा नाम है आदेश सिंह। आज हम बात करने वाले हैं jerusalem के बारे में। दोस्तों, धर्म या रिलीजन मानव इतिहास का वो महत्वपूर्ण पहलू है जिसका जन्म ही मानवों के जीवन में स्टेबिलिटी लाने के लिए हुआ। लगभग सारे ही धर्म अच्छा और नैतिक जीवन जीने के अलग-अलग रास्ते बताते हैं। हम कई सारे ऐसे धार्मिक गुरु, प्रॉफिट्स और अवतारों के बारे में वाकिफ हैं जिनके महान विचारों को हमने अपने-अपने हिसाब से इंटरप्रेट कर उसको अपने जीवन में लागू करने का काम किया है। लेकिन कुछ इतिहासकारों का ओपिनियन यह भी है कि धर्म का इस्तेमाल कई बार करप्टेड, इन्फ्लुएंशियल और पावर हंग्री लोगों ने अपने फायदे के लिए भी किया, जिससे दुनिया भर में कई सारे वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट्स का जन्म हुआ। ऐसी ही एक कहानी है jerusalem की, जो दुनिया का ओल्डेस्ट रिलीजियस conflict है। वो jerusalem शहर की जो जॉर्डन नदी और मेडिटेरेनियन सी के बीच लोकेटेड है। ये शहर पिछले हजारों सालों से दुनिया के तीन मेजर धर्मों और दुनिया की लगभग 55% पॉपुलेशन का होली प्लेस रहा है और उनके बीच के conflict का फोकल पॉइंट भी। लेकिन jerusalem के सदियों पुराने conflict का कारण केवल रिलीजियस नहीं है, बल्कि जियोपॉलिटिकल भी है। हम studyiq के इस वीडियो में देखेंगे दुनिया के वन ऑफ द ओल्डेस्ट शहर jerusalem का वो इतिहास जो उसे विश्व का सबसे ज्यादा चर्चा में रहने वाला शहर बनाता है। हम jerusalem के 3000 सालों की कहानी के बारे में भी बात करेंगे और कोशिश करेंगे ये समझने की कि कैसे ये शहर कई सारे रिलीजियस और पॉलिटिकल वॉर्स का सेंटर बन गया। The religious significance. दोस्तों, jerusalem के इतिहास से पहले jerusalem और यहां पर लोकेटेड सबसे important religious site Temple Mount या हरम अल शरीफ का रिलीजियस सिग्निफिकेंस समझना जरूरी है। ईस्टर्न jerusalem में लोकेटेड ये टेंपल माउंट एक होली कॉम्पाउंड है जिसमें currently Al Aqsa mosque, Dome of the Rock और एक होली वॉल लोकेटेड हैं। अल अक्सा मॉस्क और Dome of the Rock Muslims और होली वॉल Jews के लिए इंपॉर्टेंट साइट है, लेकिन कई Jews वॉल के अलावा बाकी के साइट्स पर भी अपना दावा पेश करते हैं, जिसके बारे में हम आगे डिटेल में चर्चा करेंगे। खैर, jerusalem दुनिया के तीन मेजर एब्राहमिक रिलीजन्स के लिए एक होली साइट है। एब्राहमिक रिलीजन्स का मतलब है वो धर्म जिनके लिंक्स इब्राहिम से किसी ना किसी प्रकार से जुड़े हुए हैं। इब्राहिम का जिक्र Jews के रिलीजियस बुक हिब्रू बाइबल में, इस्लाम की कुरान में और Christians के बाइबल में मिलता है। फॉर जुडाइज्म।
Jews के लिए यह शहर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हिब्रू बाइबल के हिसाब से यहाँ के माउंट मोराया में ही इब्राहिम ने अपने बेटे आइजैक का सैक्रिफाइस करने की कोशिश की थी, जिसके बाद उनका गॉड से कांटेक्ट हुआ। इसी माउंट मोराया को Jews holy of the holies बोलते हैं और ये क्लेम करते हैं कि Mount Moriah Temple Mount compound में located dome of the rock के नीचे है। डोम ऑफ द रॉक फिलहाल एक मुस्लिम होली साइट है। हिब्रू बाइबल में यहाँ के टेंपल माउंट को फर्स्ट टेंपल बोला जाता है, जिसे किंग सोलोमन ने 950 बीसी में बनवाया था। फॉर क्रिश्चियनिटी, क्रिश्चियनिटी में jerusalem इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जीसस का क्रूसिफिक्शन इसी शहर में लगभग 30 एडी में हुआ और Christians में यह मान्यता भी है कि इस शहर में जीसस का रेजरेक्शन भी हुआ। पर आज इनकी one of the holiest site church of the Holy Sepulchre located है। यह चर्च टेंपल माउंट से कुछ दो किलोमीटर की दूरी पर है और पहली बार लगभग 335 एडी में बनाया गया था। फॉर इस्लाम, इस्लाम की बात करें तो उसमें यह मान्यता है कि jerusalem अर्थ में वो लास्ट जगह थी जिसे प्रॉफिट मोहम्मद ने बुराक नाम के एक क्रीचर की हेल्प से ओवरनाइट विजिट किया था और यहाँ से वो सेवेंथ सेंचुरी में जन्नत यानी हेवन की तरफ गए। वो जगह जहाँ से प्रॉफिट मोहम्मद जन्नत की तरफ गए वो टेंपल माउंट कंपाउंड में लोकेटेड है, जहाँ डोम ऑफ द रॉक और अल अक्सा मॉस्क हैं। अल अक्सा मॉस्क Muslims के लिए मैका और मदीना के बाद थर्ड होलीएस्ट साइट है। दोस्तों, jerusalem का पूरा मुद्दा इसी रिलीजियस सिग्निफिकेंस के अराउंड लोकेटेड है। हजारों सालों के डिस्ट्रक्शन और रिक्रिएशन के बाद इस टेंपल माउंट में जो कुछ बचा उस पर ओनरशिप को लेकर कई सारे विवाद हैं। Jews ये मानते हैं कि डोम ऑफ द रॉक में holy of the holies located हैं, इसलिए उस पर उनका अधिकार है। वहीं Muslims इस डिमांड को रिकॉग्नाइज नहीं करते और वो अपनी ओनरशिप क्लेम करते हैं। Jerusalem the oldest city. तो ये था jerusalem के रिलीजियस सिग्निफिकेंस का ओवरव्यू। अब हम बात करेंगे jerusalem के इतिहास की और उन मेजर इवेंट्स की जिन्होंने jerusalem को सिर्फ रिलीजियस पैमानों में नहीं बल्कि जियोपॉलिटिकल पैमानों से भी इंपॉर्टेंट बना दिया। दोस्तों, jerusalem को हिब्रू भाषा में यरूशलेम और अरबिक में अल कुद्स के नाम से जाना जाता है और यह शहर दुनिया के सबसे प्राचीनतम शहरों में एक है। इस शहर में दुनिया भर की कई सारी डायनेस्टीज ने कब्जा किया, उसे उजाड़ा और फिर से बसाया। jerusalem के बारे में archaeological evidences fourth millennium BC यानी 4000 बीसी में एग्जिस्टेंस में आए नोमैडिक सेटलमेंट्स का दावा भी करते हैं।
द ज्यूइश स्टोरी. खैर, बिब्लिकल अकाउंट्स की माने तो लगभग 1000 बीसी में किंग डेविड ने jerusalem को कैप्चर किया और इसको जूइश किंगडम का पहला कैपिटल बनाया। हिब्रू बाइबल किंग डेविड के ग्रेट अचीवमेंट्स के बारे में बताता है, जिसमें उन्हें इजरायली ट्राइब्स को यूनाइट करने और इजराइल के सबसे important artefact the ark of covenant को इजिप्ट से jerusalem लाने का क्रेडिट दिया जाता है। आर्क ऑफ द कवेनेंट एक गोल्ड प्लेटेड वुडन चेस्ट या बॉक्स है, जिसके बारे में यह मान्यता है कि इसमें गॉड के द्वारा मोजेस को दिए गए दो प्लेट्स हैं, जिनमें टेन कमांडमेंट्स लिखे हैं। इस आर्क को रखने के लिए डेविड के बेटे किंग सोलोमन ने फर्स्ट टेंपल बनवाया, जिसे हम टेंपल माउंट या हरमल शरीफ के नाम से जानते हैं। खैर, टेंपल माउंट को 586-587 बीसी में Babylonian king Nebuchadnezzar the second ने डिस्ट्रॉय कर दिया। इस टेंपल माउंट को बाद में Jews ने 516 बीसीई में फिर से रीबिल्ड किया और इसे सेकंड टेंपल बोला गया, लेकिन आर्क ऑफ द कवेनेंट यहां से गायब हो गया था। द ग्रीक पेगन रिलीजन। इसके बाद अलेक्जेंडर जब 330 बीसी के आसपास दुनिया को जीतने के सपने लेकर मैसिडोनिया से निकला तो jerusalem ग्रीक इन्फ्लुएंस में आया और यहां ग्रीक पेगन रिलीजन का स्प्रेड हुआ। ग्रीक पेगन रिलीजन एक पॉलीथीस्टिक रिलीजन था, यानी कि इसके फॉलोअर्स वन गॉड नहीं बल्कि मल्टीपल गॉड्स के आइडिया में बिलीव करते थे और वो आइडल वर्शिपर्स भी थे। लेकिन जुडेइज्म एक मोनोथीस्टिक रिलीजन है और उसमें आइडल वर्शिप भी प्रोहिबिटेड है, जिसके चलते Jews और ग्रीक पेगनिज्म के फॉलोअर्स में कॉन्फ्लिक्ट हुआ और jerusalem के ऑर्थोडॉक्स Jews ने 167 बीसी में एक आर्म्ड रिबेलियन शुरू किया। यह शायद यहां पर हुआ पहला रिलीजियस रिबेलियन भी था। The Romans entry of Christianity. 516 BC से 70 एडी तक यह सेकंड टेंपल एग्जिस्टेंस में रहा, लेकिन 70 एडी में जब jerusalem रोमन वॉर हुआ तब इसको फिर से डिस्ट्रॉय कर दिया गया। जुडेइज्म में आज भी यह मान्यता है कि यहीं पर थर्ड और फाइनल टेंपल बनाया जाएगा जब उनके मसाया फिर से धरती पर जन्म लेंगे। खैर, फर्स्ट सेंचुरी से सेवेंथ सेंचुरी तक इस एरिया में रोमन एम्पायर के कंट्रोल की वजह से क्रिश्चियनिटी काफी तेजी से फैला और धीरे-धीरे यहां का मेन रिलीजन बन गया। Roman emperor Constantine the great को यहां पर क्रिश्चियनिटी के प्रमोशन का क्रेडिट दिया जाता है। कॉन्स्टेंटीन ने यहां located church of the Holy Sepulchre को भी 336 एडी में कंस्ट्रक्ट करवाया था। जूइश इंटरल्यूड 610 एडी में सैसनिड एम्पायर ने थोड़े टाइम के लिए बिजेंटीन एम्पायर या ईस्टर्न रोमन एम्पायर को मिडिल ईस्ट से खदेड़ दिया, जिसके बाद यहां सदियों बाद जूइश कंट्रोल फिर से एस्टैब्लिश हुआ, जिसे सैसनिड जूइश कॉमनवेल्थ भी बोला जाता था।
लेकिन यह कॉमनवेल्थ कुछ ही सालों तक एग्जिस्ट किया और बिजेंटीन रूलर ने jerusalem को फिर से कैप्चर कर लिया। दी अरब्स। कुछ ही सालों बाद 637 एडी में अरब्स ने jerusalem को अपने कंट्रोल में ले लिया और फिर शुरू हुआ jerusalem में इस्लाम का रोल। दोस्तों, एक रिकॉर्ड के हिसाब से रशीदून कैलिफ उमर ने यहाँ के अल-अक्सा मॉस्क का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया था, जिसको फिनिश बाद में उमैयाद कैलिफ अल वालिद ने किया। इसके बाद 691 एडी में टेंपल माउंट का अगला सबसे इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर बनवाया जाता है, जिसको हम डोम ऑफ द रॉक कहते हैं। इसको कैलिफ अब्दाल मलिक ने बनवाया था। इस डोम का गोल्डन कलर 1920 में ऐड किया गया था। खैर, इस अरब कंट्रोल के बाद टेंपल माउंट को नोबल सैंक्चुरी या फिर हरमल शरीफ बोला जाने लगा। द एरा ऑफ क्रूसेड्स। इसके बाद शुरू होता है क्रूसेड्स का दौर, जिसका मतलब है रिलीजियस वॉर्स। ये वॉर्स 1096 एडी से 1291 एडी तक चले, जो मेनली Christians और Muslims के बीच हुए। क्रूसेड्स 11th सेंचुरी में वेस्टर्न यूरोपियन Christians ने स्टार्ट किए, जिसका पर्पस था Muslims के एक्सपेंशन को रोकना, होली लैंड jerusalem को कैप्चर करना और पुराने क्रिश्चियन टेरिटरीज को रीएस्टैब्लिश करना। 1095 से 1291 एडी तक कई होली वॉर्स हुए, जो सीरिया से लेकर स्पेन और बाल्टिक रीजन तक फैल गए। ये क्रूसेड्स 1291 के बाद भी कई सदियों तक चलते रहे, लेकिन सिक्सटींथ सेंचुरी में प्रोटेस्टेंटिज्म के जन्म और चर्च की रिड्यूस्ड पावर की वजह से ऑलमोस्ट खत्म हो गए। 1291 में Christians को सीरिया रीजन से एक्सपेल कर दिया गया और कहते हैं कि इलेवेंथ सेंचुरी के अंत तक लगभग two third Christian territories Muslims ने कैप्चर कर ली, जिसमें पैलेस्टाइन, सीरिया, इजिप्ट और एनाटोलिया इंक्लूडेड थे। क्रिश्चियन क्रूसेड्स को इनिशियली काफी सफलता मिली, लेकिन इस्लामिक स्टेट्स के ग्रोथ से एक बार फिर ये रीजन मुस्लिम कंट्रोल में चला गया। फाइनली फोर्टीन्थ सेंचुरी में ऑटोमन टर्क्स का रैपिड राइज हुआ और खुद को एक्सपैंड करते हुए वो बाल्कन्स तक फैल गए। इन क्रूसेड्स में लाखों लोगों की मृत्यु हुई और ये ह्यूमन हिस्ट्री के डार्क एजेस में कंसिडर किए जाते हैं। द राइज ऑफ ऑटोमन्स। दोस्तों, 1516 में ऑटोमन एम्पायर jerusalem को कैप्चर कर लेता है, जिसके रूलर सुलेमान द मैग्निफिसेंट ने jerusalem में कई सारे कंस्ट्रक्शंस करवाए, जिसमें वो वॉल्स भी इंक्लूडेड हैं जो आज भी ओल्ड सिटी ऑफ jerusalem की बाउंड्रीज को डिफाइन करती हैं। ऐसा कहते हैं कि सुलेमान और बाकी के ऑटोमन रूलर्स के अंडर काफी सदियों बाद jerusalem में शांति आई, जिसे एज ऑफ रिलीजियस पीस भी कहा जाता है, जहाँ Jews, Christians और Muslims सबको काफी रिलीजियस फ्रीडम मिली।
इसके अलावा ऑटोमन्स के अंडर ये रीजन इकोनॉमिकली भी काफी प्रॉस्परस हुआ और यहां पर कई सारे मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर्स भी आए, जैसे postal systems, paved road from Jaffa to Jerusalem और railways. The decline of Ottomans. Mid nineteenth century से ऑटोमन्स का डिक्लाइन शुरू हुआ और jerusalem में एक बार फिर अराजकता के बादल छा गए, जिनमें हुए चेंजेस ही modern day Palestine Israel conflict के कारण बने। इसी दौर में यहां first wave of Jewish immigration हुआ, जो एंटी सेमिटिज्म और रशिया में हुए 1881 से 1884 के बीच के एंटी ज्यूइश राइट्स का रिजल्ट था। इसकी वजह से ही ज़ायनिज्म मूवमेंट का राइज भी हुआ, जिसने एक ज्यूइश होमलैंड की डिमांड की। British mandate. World war one में फाइनली ऑटोमन्स का अंत हुआ, जिसके बाद लीग ऑफ नेशंस ने पैलेस्टाइन का कंट्रोल ब्रिटिशर्स के हाथों में दे दिया। लेकिन ब्रिटिश रूल के दौरान ये रीजन काफी अनस्टेबल और कॉन्फ्लिक्ट से भरा हुआ था। उसका मेन रीजन था 1922 में लीग ऑफ नेशंस का ज्यूइश होमलैंड को सपोर्ट और उसके बाद स्टार्ट हुए मैसिव ज्यूइश इमिग्रेशंस। ट्वेंटियथ सेंचुरी में जब हिटलर ने ऑर्गेनाइज्ड एंटीसेमिटिज्म को प्रमोट कर लाखों Jews को गैस चेंबर्स में झोंक दिया, तो ये इमिग्रेशंस और ज्यूइश होमलैंड की डिमांड और जोर पकड़ने लगी। 1922 से 1948 के बीच jerusalem की पॉपुलेशन 52,000 से 1,65,000 तक बढ़ गई, जिसमें टू थर्ड Jews और वन थर्ड अरब्स, Muslims और Christians थे। इसकी वजह से यहां कई सारे राइट्स भी हुए। बाद में कुछ ज्यूइश मिलिशियाज भी बने, जो वर्ल्ड वॉर सेकेंड के दौरान ब्रिटिशर्स के ज्यूइश इमिग्रेशन पर बैन से नाराज थे। इन ज्यूइश मिलिशियाज ने ब्रिटिशर्स पर भी अटैक्स किए। Creation of Israel. लेकिन इस कॉन्फ्लिक्ट में एक नया टर्न 29 नवंबर 1947 को आया, जब यूएन जनरल असेंबली ने पैलेस्टाइन पार्टीशन प्लान अप्रूव कर दिया और पैलेस्टाइन को Jews और अरब्स के बीच डिवाइड कर दिया। jerusalem को इंटरनेशनल कंट्रोल में रख दिया गया। पर इसराइल के क्रिएशन के बाद फर्स्ट अरब इसराइल वॉर में वेस्टर्न jerusalem इसराइल के कंट्रोल में और ईस्टर्न jerusalem जॉर्डन के पास चला गया। और इस वॉर में लगभग seven lakh sixty thousand Palestinians West Bank, Gaza और नेबरिंग अरब कंट्रीज में एमिग्रेट कर गए, जो आज भी काफी खराब कंडीशंस में रहते हैं। 1967 में हुए सिक्स डे वॉर में इसराइल ने ईस्ट jerusalem को भी कैप्चर कर लिया और आज ईस्ट jerusalem इजरायली कंट्रोल में है, क्योंकि इसी ईस्ट jerusalem में टेंपल माउंट भी है, जिसके बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। इसलिए तब से jerusalem एक इंटरनेशनल इशू बनकर रह गया है और यहां समय-समय पर वायलेंट क्लैशेस होते रहते हैं।
पैलेस्टीनियंस ये मानते हैं कि jerusalem पर इसराइल का कब्जा ही इलीगल है, लेकिन इसराइल इसे अपनी ऑफिशियल कैपिटल बताता है। आपको बता दें कि यूएसए ने 2017 में jerusalem को इसराइल की कैपिटल की तरह रिकॉग्नाइज कर लिया था, जिसके चलते पैलेस्टीनियन ऑर्गेनाइजेशंस और पैलेस्टाइन सपोर्टर कंट्रीज काफी ज्यादा नाराज हुए। द करंट conflict. 1967 में ईस्ट jerusalem के ऑक्यूपेशन के बाद हुई एक मीटिंग में यह डिसाइड हुआ कि टेंपल माउंट का रिलीजियस कंट्रोल Muslims के पास और ओवरऑल सॉवरेनिटी इसराइल के पास होगी। इस अरेंजमेंट में यह भी डिसाइड हुआ कि टेंपल माउंट में प्रेयर्स ऑफर करने का राइट सिर्फ Muslims को है, जबकि Jews सिर्फ वेस्टर्न वॉल में ही प्रे कर सकते हैं। यह वेस्टर्न वॉल यहां पर इकलौता Jews का रिलीजियस अवशेष है जो ट्रेडिशनली टेंपल माउंट के चारों तरफ एग्जिस्ट करती थी। लेकिन जैसा कि हमने पहले बताया कि यहां के टेंपल को पहले बेबीलोनियंस ने और बाद में रोमन्स ने डिस्ट्रॉय कर दिया और वहां इस एनक्लोजिंग वॉल का वेस्टर्न पार्ट ही रह गया। इस अरेंजमेंट ने Muslims और Jews दोनों के कंजर्वेटिव ग्रुप्स को हर्ट किया और करंट सिचुएशन ये है कि Jews चाहते हैं कि उन्हें टेंपल माउंट में प्रेयर्स ऑफर करने की परमिशन भी मिले और Muslims चाहते हैं कि इसराइल jerusalem को ही छोड़ दे। इस स्टैंड ऑफ के चलते आज भी jerusalem एक इंपॉर्टेंट सेंटर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट बना हुआ है, जो ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स का भी डिटर्मिनेंट है। कंक्लूजन। तो यह था jerusalem का हजारों साल पुराना इतिहास, जिसमें हमने ये पाया कि jerusalem शहर एक ऐसा क्रेडल ऑफ सिविलाइजेशन है जिसके कॉन्फ्लिक्ट ने दुनिया भर को इंपैक्ट किया। कई सारे एम्पायर्स और सिविलाइजेशंस यहां राइज हुए और खत्म हो गए, लेकिन टेंपल माउंट को लेकर झगड़ा आज भी जारी है। jerusalem का इतिहास कहां पर जाकर खत्म होगा यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन एक बात तो तय है कि यह शहर दुनिया भर में हो रहे जियोपॉलिटिकल चर्निंग में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता रहा है और शायद आगे भी करता रहेगा। देखने वाली बात यह होगी कि यहां का रिलीजियस और पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट कब क्या मोड़ लेगा और कैसे ये एक कंक्लूजन पर पहुंचेगा। इसके अलावा इस कंक्लूजन का दुनिया भर में क्या इंपैक्ट होगा, यह भी एक इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल इवेंट होगा जिस पर दुनिया के तमाम इतिहासकारों की नजर जरूर होगी। खैर, हम उम्मीद करते हैं कि यहां के सारे स्टेक होल्डर्स एक कंसेंसस के तहत इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर लेंगे और पीसफुल कोएग्जिस्टेंस और वर्ल्ड पीस को इंश्योर करने में अपनी भूमिका निभाएंगे।